हेलो बच्चों, आज मैं आप लोग के लिए mathematics K.C.Sinha class 10th का दो चर वाले रैखिक समीकरण चैप्टर 3.4 लेकर के आया हूँ। इसके पहले का वीडियो 3.3 कंप्लीट हो चुका है। जो न्यू व्यूअर हैं ये पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए आज हम लोग को सीखना है ब्रज गुणन विधि। तो ब्रज गुणन विधि का थ्योरी जो है पिछले एक्सरसाइज में भी हम लोग 3.3 में देख चुके हैं और इसमें भी एक बार पूर्ण रूप से डिटेल से देखेंगे कि ब्रज गुणन विधि है क्या और इससे हम लोग रैखिक समीकरण के युग्म को कैसे हल कर एक्स वाई का मान निकालेंगे। चलिए देखते हैं ब्रज गुणन विधि में हम लोग को क्या-क्या आवश्यकता पड़ता है। तो पहले हम इसको बढ़िया से देख लेंगे। चलिए देखिए इसके लिए हमको करना क्या है, क्या-क्या इसके लिए हमको बनाना पड़ेगा। देखिए फार्मूला कैसे निकलेगा। पहले इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, x का ज़रूरत पड़ता है, y का ज़रूरत पड़ता है, एक कांस्टेंट वेरिएबल को हम 1 मान लेते हैं और इसके लिए एक फार्मूला होता है बी सी ए बी और इसमें ऊपर में 1 लगा दीजिए और फिर से लिखिए बी सी ए बी, नीचे वाले में 2 लगा दीजिए और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, जिसको हम लोग कैची फार्मूला भी कहते हैं। इसको इससे मल्टीपल और माइनस इससे एक मल्टीपल, इसको इससे मल्टीपल और माइनस में इसको इससे मल्टीपल, इसको इससे मल्टीपल, माइनस में इसको इससे मल्टीपल। तब मेरे पास ये निकल कर के आएगा x का वैल्यू, किसका वैल्यू आ जाएगा, x का। x का वैल्यू निकलेगा कैसे, B one C two, B one C two, minus का सिंबल दीजिएगा, B two C one, B two C one और बटे में कांस्टेंट वेरिएबल लिखाएगा। उसी तरीके से हम लोग बाई का वैल्यू निकालेंगे। किसका वैल्यू, बाई का। बाई का वैल्यू के लिए यहाँ सी वन ए टू, ध्यान दीजिए, C one A two minus C two A one, C two A one, यहाँ पर भी कांस्टेंट वेरिएबल, कांस्टेंट वेरिएबल ये है, इसको इससे A one B two, A one B two minus में A two B one. Same process यहाँ पर भी, इसमें भी कांस्टेंट वेरिएबल चाहिए, A one B two A one B two minus में A two B one, A two B one. तो इतना हम लोग को लिखने का ज़रूरत नहीं है, एक बार दो बार लिखेंगे तो ये हम लोग को याद हो जाएगा अच्छे से। तो ये हुआ एक्स और वाई निकालने का फार्मूला, ये अब हमेशा हम लोग याद रखेंगे। अब देखिए एक्स वाई हम लोग निकालेंगे कैसे वर्गगुणन विधि से। तो ये दो इक्वेशन दिया हुआ है, दो इक्वेशन रहता है किस फॉर्म में, तो इस फॉर्म में रहता है A one X B one Y और प्लस का सी वन, ये फर्स्ट होता है। एक इक्वेशन और रहता है A two X B two Y और कांस्टेंट वेरिएबल क्या होता है सी टू। इससे कंपेयर किया जाता है, तो इससे हम लोग कंपेयर कर लेते हैं। तो कंपेयर करने के बाद हम लोग को मिलेगा, देखिए इसको थोड़ा सा हल कर लेते हैं। क्या लिखा हुआ है, eight x five by nine plus में इधर आकर के माइनस में इक्वेशन के जैसा कर लीजिए, इसको भी कीजिए थ्री एक्स टू वाई और माइनस का फोर। अब इससे हम लोग आराम से A one B one C one निकाल लेंगे। A one B one C one, A two B two और सी टू निकालेंगे। पहला समीकरण से A one B one C one, दूसरे समीकरण से ए टू बी टू और सी टू। ध्यान दीजिएगा, एक्स के बगल वाला ए वन कहलाता है, वाई के बगल वाला बी वन और कांस्टेंट सी वन। तो एक्स के बगल में कितना है, आठ है, वाई के बगल में कितना है, फाइव है, कांस्टेंट कितना है, माइनस का नाइन है, सिंबल के साथ लिखिएगा यहाँ पर। उसी तरह से एक्स के बगल वाले ए टू दूसरे समीकरण के तो थ्री टू और माइनस का फोर, थ्री टू और माइनस का फोर। चलिए ये जब हम लोग को निकल गया है तो अब हम एक्स वाई निकाल सकते हैं, बस वैल्यू में मान रखेंगे और अब मेरा मान आ जाएगा। तो क्या करना है इसके लिए ध्यान से देखना है। X B one C two, B one कितना है, फाइव है, सी टू कितना है, माइनस का चार है, सिंबल जरूर देखिएगा, minus B two, B two कितना है, दो है, सी वन, सी वन कितना है, माइनस का नौ है, सिंबल रखिएगा, और कांस्टेंट वेरिएबल नीचे लिख देना है। कांस्टेंट वेरिएबल नीचे क्या हो जाएगा, ए वन बी टू, तो ए वन कितना है, एट है, ए वन क्या हो गया, एट हो गया, और बी टू, बी टू कितना है मेरे पास, दो है, दो लिख दिए, minus A two, A two कितना है मेरे पास, थ्री है, और बी वन कितना है मेरे पास? फाइव है। उसी तरह से इसको भी हल कर लीजिए। C one A two, C one कितना है मेरे पास? माइनस का नाइन है। ए टू कितना है? थ्री है। सी टू कितना है? माइनस का फोर है, सिंबल रखिएगा। और ए वन कितना है? ए वन एट है। और देखिए फार्मूला में जो नीचे वही नीचे, तो सेम सेम उतार देते हैं ना, आठ गुने दो और तीन गुने पाँच। अब इसको हम लोग अच्छे से हल कर लेंगे, आराम से बन जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो ये x बराबर क्या निकल करके आ जाएगा? पंचौके का बीस माइनस में और नौ दूना अठारह प्लस में हो जाएगा। नीचे आठ दूना सोलह, पाँच तिया पंद्रह, घट करके एक बचेगा। यहाँ देख लेते हैं, नौ तिहाई का सत्ताईस और आठ चौका बत्तीस, प्लस में बत्तीस हो जाएगा। और नीचे घट कर कितना बच रहा था? वन बच रहा था। तब यहाँ पर हम x का वैल्यू लिख सकते हैं ना, बीस में से अठारह चला गया, माइनस का दो आ गया, ये आ गया। और यहाँ पर क्या लिख सकते हैं बाई के जगह पर हम लोग, यहाँ पर कितना हो जाएगा घट करके फाइव। यही x और बाई का वैल्यू हम लोग पीछे क्लास में विलोपन विधि और प्रतिस्थापन विधि से बनाए हैं, लेकिन आज ब्रजगुणन विधि से कहा तो बस ब्रजगुणन विधि के लिए ये दो फार्मूला आप लोग याद रखिएगा कि x का और y के लिए ये निकालना पड़ता है। देखिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और हम लोग देख लेते हैं इसी पर कि इसको कैसे क्लियर कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा और हल करना पड़ेगा हम लोगों को, है ना। तो चलिए इसको हल करते हैं। सबसे पहले इसको आप A one B one C one निकालिए। पहला समीकरण से ए वन बी वन और सी वन, दूसरे समीकरण से ए टू बी टू और सी टू निकल गया। क्या क्या वैल्यू रखाएगा जो देख लीजिए। यहाँ x के बगल में कितना है? दो है, तो यहाँ कितना हो जाएगा? वन बटे एक्स है। यहाँ पर कितना है? वन बटे एक्स, और मल्टीपल में कितना है? दो है। जब ऐसा आ जाए तो यहाँ पर कुछ मानना पड़ेगा। देखिए एक्स यहाँ भी है, बटा में यहाँ पर भी है, बाई यहाँ भी है, बाई यहाँ भी है, तो ऐसे में क्या करना पड़ता है? लिखना पड़ता है। माना कि वन बटे एक्स बराबर यू मान लेते हैं, कुछ भी मान सकते हैं।
और वन बटे बाई बराबर भी मान लेते हैं। तब देखिए इक्वेशन का स्वरूप बदल जाएगा। इक्वेशन का स्वरूप कैसा हो जाएगा जो देखिए, वन बटे एक्स बराबर हम लोग मान लिए हैं यू, तो दो को आगे कर देंगे तो कितना हो जाएगा, टू यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू you. और वन बटे बाई को भी माने तो यहाँ कितना हो जाएगा, थ्री का भी हो जाएगा। तेरह प्लस में इधर कर दीजिए ला करके, ये इक्वेशन फर्स्ट बन गया। उसी तरह से सेकेंड इक्वेशन बना लेते हैं। यहाँ पर हो जाएगा फाइव you minus का फोर भी और दो इधर आकर के प्लस हो जाएगा। अब आराम से हम लोग लिख लेंगे। यू के बगल में दो है, मतलब कि ए वन कितना हो गया, दो हो गया, ये कितना हो गया, थ्री हो गया, और ये कितना हो गया, माइनस का थर्टीन हो गया। यू के बगल में कितना है, फाइव है, ये फाइव हो गया, ये माइनस का फोर हो गया और ये प्लस का दो हो गया। सारा चीज़ आ गया है। अब फार्मूला क्या कहता है, फार्मूला के अकॉर्डिंग अब चलना पड़ेगा। देखिए यहाँ एक्स और वाई है, लेकिन हम इसको यू और वी के फॉर्म में कर दिए हैं, तो उसको हम लोग पहले यू और वी के फॉर्म में लिख लेंगे। इधर का प्रोडक्ट वही रहेगा, इसका सिर्फ नाम चेंज होगा। तो क्या हमको चाहिए, हमको चाहिए यू, काम वही है, फार्मूला आपके सामने है। चलिए एक बार लिख देते हैं, B one C two B two C one और बटे में A one B two A two B one. इसका वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे। बी वन कितना आया है देख लीजिए, थ्री है। सी टू कितना है, दो है। बी टू कितना है, बी टू माइनस का फोर है। सी वन कितना है, सी वन देखिए, सी वन, सी वन कितना है, माइनस का थर्टीन है। और सबके बटे में ए वन, ए वन कितना है, दो है। बी टू कितना है, बी टू माइनस का चार है, माइनस आगे लिख देते हैं ना। और उसके बाद ए टू, ए टू कितना है, दो है। बी वन, बी वन कितना है, B one, B one three है। तो अब क्या ये बच जाएगा मेरे पास, ध्यान देना है, ये तीन दूना का छः और एक दो तीन माइनस है, इसलिए माइनस हो गया। और ए, तेरह दूना छब्बीस दूना बावन हो जाएगा। और नीचे आपका क्या होगा, चार दूना का आठ माइनस में और तीन दूना का छः, ये भी माइनस में हो जाएगा। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये घट जाएगा आपका, और घट करके आपका क्या बचेगा, छियालीस बचेगा। यहाँ क्या बचेगा, छियालीस बच जाएगा, माइनस का छियालीस। और यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ लगता हो गया, ए टू, ए टू का वैल्यू यहाँ फाइव है, ए टू का वैल्यू कितना है फाइव, हम टू लिख दिए थे, फाइव हो जाएगा। ए टू का वैल्यू कितना है फाइव है, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, पाँच दिया का पंद्रह, ये कितना आ जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह आठ कितना बचेगा, तेईस बचेगा, माइनस का तेईस। तो ये तो दो बार में कैंसिल हो जाएगा, तो ये दो किसका वैल्यू आ गया है, यू का वैल्यू आ गया है। अब हम लोग को क्या चाहिए, भी का वैल्यू। चलिए भी का भी वैल्यू देख लेते हैं। फार्मूला आपके सामने है, फार्मूला क्या है, C one A two C two A one बटे में क्या है, A one B two A two B one है। अब सी वन, सी वन कितना है मेरे पास देख लीजिए, माइनस का तेरह है। ए टू कितना है, ए टू फाइव है। सी टू कितना है, दो है। ए वन कितना है, दो है। और नीचे हल होकर के कितना आता था, माइनस का तेईस, वही चीज़ आ जाता है, कॉन्स्टेंट दोनों तरफ बराबर रहता है। तो ये तेरह पच्चे पैंसठ, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, तेरह पच्चे पैंसठ, ये दो दूना का चार, और नीचे कितने, दो दूना का चार, और नीचे कितना है, माइनस का तेईस। तो ये आपके पास कितना आ जाएगा जुट करके, माइनस का उनहत्तर और माइनस का तेईस। तो ये भी गया तीन बार में। किसका वैल्यू आ गया, ये भी का वैल्यू। हमें चाहिए एक्स वाई का वैल्यू। तो देखिए एक्स वाई के लिए क्या करना पड़ेगा, जो हम माने थे, माने कहाँ थे जो देख लीजिए, ध्यान दीजिए। वन बटे एक्स बराबर यू, चूंकि वन बटे एक्स बराबर हम लोग यू माने थे, और यू का वैल्यू कितना आया है, दो आया है। तो वन बटे एक्स बराबर कितना हो गया, दो हो गया। तो एक्स का वैल्यू क्या निकलेगा इससे, अगर हम एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो दो नीचे चल जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा। ये आपका एक्स का वैल्यू आ जाएगा। इसी तरह से हम वाई का वैल्यू निकालेंगे, कितना माने थे, वन बटे बाई बराबर भी, वन बटे बाई बराबर भी, अब भी का वैल्यू कितना आ गया, थ्री आ गया है। तो वाई का वैल्यू क्या निकाल लेंगे, वन बाई थ्री। यही है वर्जगुणन विधि, और कोई बड़ा चीज़ नहीं है। इसको हम आराम से धीरे धीरे बताए हैं, अच्छा लंबा समय लेकर के बताए हैं, और आशा करते हैं ये आप सीखे होंगे। चलिए अब आगे के क्वेश्चन को हम ट्राई करते हैं। देखिए इसे भी आप वर्जगुणन विधि से ही ये चैप्टर चल रहा है, इसे हम वर्जगुणन विधि से ही हल करेंगे। यहाँ पर भी बस समीकरण के थोड़ा सा हल कर लेते हैं। क्या समीकरण हम लिख सकते हैं इसको, A X बी वाई और इधर चला आएगा ए माइनस बी। ये इक्वेशन फ़र्स्ट हो गया। इसी तरह से बी एक्स ए वाई और इधर हो जाएगा ए प्लस बी। ये सेकेंड समीकरण हो गया। अब यहाँ से हमको A one B one C one चाहिए, सही है। A one B one C one, A two B two C two. X के बगल में ए है, वाई के बगल में बी है, और ये कितना है, ये मेरे पास है ए माइनस बी, ये ध्यान रखिएगा। अगला ए टू कितना हो गया, बी हो गया, और ये कितना हो गया, माइनस का ए हो गया, और ये कितना हो गया, ए प्लस बी हो गया। अब हम लोग को चाहिए क्या, एक्स और वाई चाहिए। फार्मूला याद रखिएगा, एक्स क्या फार्मूला है, फार्मूला ध्यान रखिएगा, एक बार हम लिख देते हैं, B one C two minus B two C one, नीचे क्या लिखाता है, ए वन बी टू और ए टू बी वन। फार्मूला लिखते लिखते भी आप लोग को याद हो जाएगा। इसी तरह से बाई का हम निकाल लेंगे। बाई के लिए क्या करना पड़ता है, सी वन ए टू और सी टू ए वन, और कांस्टेंट वेरिएबल तो ही हो जाएगा ए वन बी टू और ए टू बी वन। याद हो जाने के बाद ये लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप एक्स का वैल्यू लिखिएगा, फटाफट मान रख दीजिएगा। बी वन कितना है, बस ध्यान से देखिए, बी वन कितना है, B one B one B है। सी टू कितना है, सी टू ये आपके पास है, माइनस आगे लिख दीजिए A plus B minus B two कितना है, बी टू आपके पास माइनस में ए है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और सी वन, सी वन कितना मेरे पास है, देखिए माइनस में है, चलिए तो माइनस है, फिर से माइनस ही हो जाएगा लगता है, ए माइनस बी। और नीचे जो कांस्टेंट वेरिएबल है उसको जरूर लिखिए, क्या कांस्टेंट वेरिएबल है वो देख लेते हैं। A one, A one A है, बी टू, बी टू कितना हो गया, माइनस का ए हो गया। ए टू, ए टू कितना है भाई, ए टू बी है। बी वन, बी वन कितना, बी है। इसको हल कर लेते हैं अच्छे से, गुना कीजिए, minus A B minus B square, और यहाँ पर भी हो जाएगा माइनस ए स्क्वायर और minus minus plus A B.
नीचे क्या बच गया, minus A square minus B square. तब ये क्या आ जाएगा, अब ये तो कैंसिल हो गया, यहाँ से माइनस दोनों सेम सेम मिल रहा है ना, ऊपर A square minus B square और नीचे भी मिल रहा है A square minus B square. चलिए कैंसिल हो गया, एक्स का वैल्यू क्या निकल के आया कैंसिल होकर के वन आ गया। इसी तरह से अब हम लोग बाई का वैल्यू निकाल लेंगे। बाई के लिए हम लोग को भी लिखना पड़ेगा, क्या क्या करना पड़ेगा जो देख लेते हैं ना। तो बाई का वैल्यू हम लोग इधर लिख लेते हैं नीचे में, इधर बाई का वैल्यू निकाल लेते हैं। चलिए यहाँ पर फार्मूला आपके सामने C one A two, C one कितना है माइनस ए माइनस बी, और ए टू, ए टू कितना दे रखा है देखिए ए टू बी है, minus C two A one, C two कितना है माइनस तो प्लस हो जाएगा ए प्लस बी, और उसके बाद ए वन, ए वन कितना है ए है, और नीचे हल होकर के क्या आता है उतना लिखने की जरूरत नहीं है, क्या आता है ए स्क्वायर बी स्क्वायर। तब गुना कीजिए इसको, minus A B minus minus plus B square plus A square plus A B, और नीचे में क्या हो गया माइनस कॉमन ले लीजिए A square plus B square, इससे ये कैंसिल हो गया, सेम सेम मिल रहा है कट जाएगा, लेकिन माइनस का सिंबल बच जाएगा। तो क्या आपका बचेगा ऊपर ए स्क्वायर बी स्क्वायर, नीचे बचेगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ये कट गया तो आपका बाई का वैल्यू क्या आ गया माइनस का वन आ गया। देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए सेकेंड क्वेश्चन में भी सिंपल है, उसी तरह से लिख लीजिए A one B one C one, A two B two और सी टू। तो कितना हो जाएगा एक्स के बगल में वन बटे ए, बाई के बगल में वन बटे बी, और इधर कांस्टेंट आ जाएगा तो क्या बचेगा ए प्लस बी बचेगा। इसको देख लीजिए वन बटे ए स्क्वायर वन बटे बी स्क्वायर और दो इधर आकर के ये माइनस हो जाएगा। अब इसको हम लोग को आराम से हल कर देना है। तो फार्मूला तो आपके सामने है एक्स बाई के लिए। एक्स के लिए हम लोग को क्या क्या करना पड़ जाएगा देखिए एक्स के लिए फार्मूला यहाँ से देख लेते हैं, ठीक है। B one C two, B one कितना मेरे पास है, वन बटे बी है, और सी टू, सी टू कितना है, माइनस का दो है, माइनस आगे कर देते हैं, minus B two C one, B two कितना है, वन बटे B square, C one, C one कितना है, ए सी वन सी वन यहाँ है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, A plus B. Constant variable कर लीजिए, कांस्टेंट वेरिएबल क्या है, A one B two, A one one बटे ए और बी टू वन बटे बी स्क्वायर, उसके बाद minus A two, A two कितना है, वन बटे ए स्क्वायर, और बी वन कितना हो जाएगा, बी वन देख लीजिए, बी वन वन बटे बी है। अब इसको सिर्फ अच्छे से सलूशन कर देंगे, हल कर देंगे, ये मेरे पास आराम से बन जाएगा। चलिए इसके लिए हम करते हैं, देखिए इसको गुना कीजिए, तो गुना हो करके आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का टू बटे बी प्लस ऊपर तो है ए प्लस बी बटे का बी स्क्वायर, नीचे वन बटे ए बी स्क्वायर माइनस यहाँ पर है ए स्क्वायर बी। एलसीएम सिर्फ अच्छे से लेने के लिए आना चाहिए, एलसीएम में कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। देखिए एक बी ऊपर, यहाँ एक बी है तो एक बी ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका माइनस का two B plus A plus B. LCM अच्छा से आना चाहिए लेने के लिए, और नीचे एलसीएम होकर क्या हो जाएगा बी स्क्वायर। नीचे यहाँ देखिए ए मैच कर गया, लेकिन एक ए घट रहा है और यहाँ पर एक बी घट रहा है, क्या घट रहा है, बी घट रहा है, और नीचे क्या हो जाएगा एलसीएम, एलसीएम हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर। तो अब जो जो कटता है उसको थोड़ा काट भी देते हैं, अच्छा रहेगा, आसान हो जाएगा, है ना। तो इसके लिए अब हम लोग को क्या करना है, अब अगला स्टेप देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में क्या कहता है, देखिए ये चला जाएगा ऊपर, ऊपर चला जाएगा तो क्या हम लोग लिख सकते हैं, देखिए क्या बच रहा है आपका, यहाँ टू बी में एक बी चल जाएगा, माइनस के बचेगा, तो ए माइनस बी बटे का बी स्क्वायर, ये नीचे वाला ऊपर चल जाता है ए स्क्वायर बी स्क्वायर और बटे का ए माइनस बी। अब आप ही देख लीजिए क्या क्या कट रहा है, देखिए ये भी कटेगा और यहाँ से बी स्क्वायर भी कटेगा, तो क्या बच गया ए स्क्वायर। तो ये किसका वैल्यू आ रहा था, तो एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू मेरे पास क्या आ गया, ए स्क्वायर आ गया। उसी तरह से अब हम लोग क्या निकाल लेंगे, बाई का वैल्यू निकाल लेंगे। किसका वैल्यू? वाई का वैल्यू। फार्मूला आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है। इससे देखिए इस प्रोसेस लंबा है, इसलिए आराम आराम से धीरे धीरे बता रहे हैं कि आप लोग को सीख जाए ना चाहिए, दोबारा देखने का जरूरत नहीं पड़ना है, इसलिए आराम से बता रहे हैं। वीडियो लंबा बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाँ सीखने का है। देखिए C one A two, C one और ए टू, ए टू कितना है? वन बटे ए स्क्वायर है, minus C two A one, C two कितना है? माइनस का दो है, माइनस का दो, और ए वन, ए वन कितना है? वन बटे ए है। और नीचे हल होकर के क्या आता है देख लीजिए, हल होकर के अंततः में नीचे क्या बचता है? ए माइनस बी और ए स्क्वायर बी स्क्वायर। इसको हल करने की जरूरत नहीं है, एक बार कर लिए हो गया काम। अब ऊपर देख लीजिए क्या क्या एलसीएम में आ रहा है। ऊपर आ गया माइनस ए माइनस बी और टू ए चला जाएगा ऊपर, यहाँ वहाँ टू बी गया था, यहाँ टू ए आ गया, और नीचे एलसीएम हो गया ए स्क्वायर, और नीचे वाला पार्ट ऊपर चला जाता है तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर ऊपर और नीचे ए माइनस बी। अब देखिए इसमें क्या बच गया, ये तो गया, और देखिए टू ए में ए गया तो ए प्लस में आ गया और बी माइनस में, और इधर क्या बचा हुआ है? बी स्क्वायर बटे ए माइनस बी, ये फिर से कैंसिल हो गया, क्या बचा? बाई भेल बराबर बी स्क्वायर। बहुत ही सिंपल है, आराम से इसको हल कीजिए, पूरा समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए तीन नंबर में भी वही चीज़ है, हड़बड़ाने करना है, क्वेश्चन लंबा दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बनाइए। सबसे पहले तो आप A one B one C one का निर्धारण अवश्य कर लीजिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए x plus y x minus y, यहाँ पर भी x plus y x minus, अब क्या आ गया, ऐसा ही सिचुएशन आता है तो हम लोग क्या करते हैं, यू और भी मान लेते हैं। तो चलिए मान ही लेते हैं, माना कि x plus y बराबर यू, क्या मान लिए यू, और x minus Y बराबर भी मान लिए। अब ये वैल्यू हम लोग रखेंगे यहाँ पर, x plus Y के जगह पर u हो गया और यहाँ पर v हो जाएगा, और इस चीज़ को इधर ले आइए, a square a b plus का बी स्क्वायर, ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया। फिर से इसमें भी ए यू हो गया, बी भी हो गया, और माइनस में ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर हो गया, ये इक्वेशन सेकेंड हो गया। अब यहाँ से हम लोग क्या निकाल लेंगे, A one B one C one, A two B two और सी टू। एकदम आराम से देखिए, तो यू के बगल में ए है, भी के बगल में बी है, और ये कितना मेरे पास है, ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर है। यहाँ पर ये हो गया ए, ये हो गया बी, और इधर क्या बच गया है, ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर। अब हम लोग को फार्मूला चाहिए, एक्स बाई के जगह पर यू भी लिखना पड़ेगा। You formula तो आपका वही रह जाएगा, क्या फार्मूला है याद कीजिए, B one C two B two C one बटे में A one B two A two B one. अब तो आप लोग को फार्मूला भी याद हो गया होगा लिखते लिखते, है ना। चलिए मान रखिए बी वन, बी वन कितना है, बी है, सी टू कितना है, minus A square A B B square, B two कितना है मेरे पास, माइनस का बी, तो प्लस का बी हो जाएगा, और सी वन, सी वन कितना है, फिर से माइनस आ गया, अच्छा फिर से माइनस देना पड़ेगा, चलिए इसको माइनस कर ही देते हैं ना, ए स्क्वायर ए बी और बी स्क्वायर, ठीक है। और नीचे कांस्टेंट वेरिएबल आराम से रखिए, कांस्टेंट वेरिएबल आपका A one B two, B two कितना हो जाएगा, बी टू माइनस का बी है, और minus A two, A two कितना है, ए है, और बी वन कितना है, बी है, ठीक है। अब ये हम लोग क्या कर लेंगे, हल करेंगे अच्छे से। तो पहले आप इसको गुना कर दीजिए, हो सके कुछ कटेगा, minus A square B minus A B square और माइनस बी क्यू, यहाँ पर ए स्क्वायर बी प्लस का ए बी स्क्वायर और माइनस का बी क्यू, और नीचे मेरे पास क्या बच रहा है, A B A B minus का टू ए बी। चलिए अब मिला लीजिए, अगर कुछ कटता है तो काट के छोटा कर दीजिए, A square B A square B नहीं कटेगा, जुट रहा है, ये कट रहा है A B square A B square cut रहा है, ये दोनों जुट करके एक और एक दो, ये भी दो है और ये भी दो है, तो क्यों ना हम माइनस का दो कॉमन ही ले लें, और भी कॉमन है। अच्छा पहले लिख लेते हैं, दो तो हो गया ए स्क्वायर बी और बी क्यू, क्या हो जाएगा प्लस का बी क्यू, क्योंकि माइनस कॉमन ले चुके हैं। नीचे क्या है माइनस टू ए बी, तो टू और टू गया। अब क्या बचा, अब बताइए ऊपर हम क्या कॉमन ले सकते हैं, है ना। ऊपर अभी और भी कुछ कॉमन हो सकता है, तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ जाएगा, तो यहाँ कॉमन क्या हो रहा है, बी देखिए दोनों में मिल रहा है, ऊपर से बी कॉमन तो बच गया ए स्क्वायर बी स्क्वायर, और नीचे क्या है ए बी है। इससे क्या होगा बी और बी कैंसिल, क्या बचेगा, तो ये जो बचेगा वो यू का वैल्यू बचेगा, क्या बचेगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर और बट्टे में क्या बच गया आपका ए बच गया, ये आ गया यू का वैल्यू। अब इसी तरह से हम लोग को भी का वैल्यू चाहिए, किसका वैल्यू चाहिए भी का, तो भी के वैल्यू के लिए क्या करना होगा, हमको फार्मूला लिखना पड़ जाएगा। भी का फार्मूला आप लोग को क्या है याद ही होगा फार्मूला आपको भी का, तो भी का आपका formula C one A two है ना, C one A two minus में C two A one, constant variable जो होता है वो लिखिए, क्या होता है ए वन बी टू और ए टू बी वन। अब सब इसका वैल्यू इसमें रखते चल जाइए, आराम से बनते चल जाएगा। तो इसमें वैल्यू आपका आ जाएगा सी वन, सी वन कितना है माइनस का A square A B plus का बी स्क्वायर, उसके बाद ए टू, ए टू कितना मेरे पास है ए है, देख लीजिए ऊपर खिसका दिया गया है, दिखा देते हैं, देखिए यहाँ पर वैल्यू देख लीजिए कितना है, ए टू का वैल्यू कितना है मेरे पास, ए टू का वैल्यू ए है, और minus C two, C two क्या है देखिए, तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस है तो माइनस माइनस आपका plus A square A B और बी स्क्वायर, और उसके बाद क्या चाहिए ए वन, ए वन का वैल्यू ए है, और कांस्टेंट वेरिएबल तो जानते ही हैं क्या निकल करके आता है, उसको निकालने का दोबारा ज़रूरत नहीं है, एक बार निकल गया है तो बस निकल गया है। क्या चाहिए माइनस टू ए बी आ जाता है, माइनस टू ए बी आता है। अब इसको गुना कर लेंगे अच्छे से, तो चलिए इसको गुना कीजिए ए से, तो माइनस का ए क्यू और minus minus plus A square B, और ये हो जाएगा माइनस का ए बी स्क्वायर प्लस, यहाँ गुना कीजिए ए क्यू प्लस का ए स्क्वायर बी और प्लस का ए बी स्क्वायर, और नीचे आपका बच गया है क्या, माइनस का टू ए बी बचा हुआ। तो देखिए ए क्यू और ए क्यू तो पहले कैंसिल हो गया और A B square, A B square भी कैंसिल हो गया। अब आपके पास क्या बच रहा है उसका डिसाइड कर लीजिए, उसका कैलकुलेशन कर लीजिए। तो क्या बच रहा है हम लोग को पास, ध्यान दीजिएगा। तो अब बच गया है देखिए A square B, A square B, तो कितने हो गए two, two A square B, और नीचे में कितना है माइनस टू ए बी है, तो कट जाएगा आपका, बी से बी कैंसिल, दो से दो कैंसिल, स्क्वायर से ए कैंसिल, खाली ए बचेगा, माइनस का ए। ये किसके बराबर हम लोग ले आए हैं, भी के बराबर, लेकिन हमको चाहिए किसका वैल्यू, एक्स वाई का वैल्यू। तो चलिए अब जो माने थे उसको हम देख लेते हैं थोड़ा, और उसके हिसाब से अब हम चलते हैं क्वेश्चन को। देखिए क्या माने थे, यहाँ हम माने थे एक्स प्लस वाई बराबर यू, तो एक्स यू का वैल्यू कितना लाए हैं, यू का वैल्यू आ गया है क्या, ए स्क्वायर बी स्क्वायर और बटे में ए, और भी का वैल्यू क्या लाए थे, माइनस का ए लाए थे, देख लिए थे, देख लीजिएगा पीछे वीडियो में माइनस का ए लाए थे भी का वैल्यू। तब यहाँ पर दो समीकरण बन करके आया। अब इस समीकरण कौन कौन सा दो समीकरण है ध्यान दीजिए। पहला समीकरण आपका है एक्स प्लस वाई और बराबर का ए स्क्वायर बी स्क्वायर बटे का ए, और दूसरा समीकरण क्या बन के आया, x minus y equal to minus का ए आया, ये आ गया। इसको थोड़ा सा इधर कर लीजिए, एक्स माइनस वाई इधर हो गया, ये प्लस का है, ये कितना हो गया जीरो, क्या हो गया ये आपका जीरो हो गया। और इसको भी इधर कर लेते हैं, x plus y minus A square B square बटे का ए, ये जीरो, ये थर्ड समीकरण मान लेते हैं और इसको फोर्थ समीकरण मान लेते हैं। अब यहाँ से फिर से हम लोगों को वर्गगुणन विधि लगाना होगा, A one B one C one, A two B two C two निकालना होगा। तो देखिए इसको करते हैं, A one B one C one A two B two और सी टू। देखिए एक्स के बगल में वन, वाई के बगल में वन, और ये हो गया ए स्क्वायर बी स्क्वायर और बट्टे का ए, यहाँ पर वन, ये माइनस का वन और ये प्लस का ए हो गया। अब हम एक्स वाई का वही फार्मूला फिर से लगाएंगे, क्या होता है बी वन सी टू B two C one और A one B two A two B one. B one कितना है देख लीजिए, बी वन वन है, सी टू कितना है ए है, बी टू कितना है, बी टू माइनस का वन है, माइनस का वन, और सी वन कितना है ये भी माइनस का, तो माइनस माइनस इसको प्लस कर देते हैं, ए स्क्वायर बी स्क्वायर बटे का A, constant variable A one B two, A one B two कितना है माइनस का वन है, minus A two B one, A two कितना है वन है, बी वन कितना है वन है। तब ये क्या हो जाएगा हल होकर के ए, इसको कीजिए, देखिए ए को ए से कीजिएगा ए स्क्वायर, एलसीएम लेते चल रहे हैं, ठीक है, और माइनस माइनस चला जाएगा ए स्क्वायर, ये माइनस इसमें जाएगा तो माइनस का बी स्क्वायर, और बट्टे में क्या बच रहा है ए बच रहा है, और एक और एक दो, माइनस में दो है तो माइनस का टू हो गया, इससे ये कैंसिल हो गया। अब क्या बच गया हम लोग के पास, माइनस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए, तो इसको हम लोग काट भी सकते हैं ना, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा एक्स का वैल्यू, तब यहाँ पर एक्स का वैल्यू निकलेगा बी स्क्वायर बटे टू ए। अब इसी तरह से हम लोग बाई का वैल्यू भी निकालना पड़ेगा हम लोग को, तो बाई के लिए भी वही फिर से फार्मूला लगाना पड़ेगा। बाई बराबर क्या हो जाएगा आपका, फार्मूला आपके सामने है बाई के लिए, तो फार्मूला क्या हो जाएगा सी वन ए टू, यहाँ से देख भी सकते हैं, देखिए फार्मूला ये, इसी को बाई कहते हैं, और सी टू ए वन और नीचे A one B two A two B one. C one कितना है, सी वन माइनस का ए स्क्वायर बी स्क्वायर बटे का ए हो गया, और सी ए टू कितना है, A two A two A two one है, सी टू कितना है, सी टू वो ए है, देखिए सी टू ए है, A one A one one है, और बटा में जो लाए थे क्या आता है माइनस दो आता है। एलसीएम लेते चलिएगा, गुना कीजिए, minus A square minus B square, और ये ऊपर चला जाएगा ना, ये कहाँ चल जाएगा ऊपर, ए को ए से करेंगे तो ये ए स्क्वायर आएगा, और नीचे क्या बच रहा है ए, और ये दो इसी में मल्टीपल हो जाएगा तो माइनस का क्या हो गया टू ए। तब इसको जोड़ दीजिए अब, A square A square minus का टू ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर बटे का टू ए, माइनस ऊपर से ले लीजिए कॉमन, माइनस कॉमन तो बच जाएगा two A square plus B square और बटे का माइनस टू ए। तो ये और ये कैंसिल, तब बाई का वैल्यू लास्ट में निष्कर्ष निकला क्या कि two A square plus B square और बटे टू ए। देखिए आप लोग बनाए भी होंगे तो कहीं पर आप लोग से मिस्टेक हुआ होगा जिसके कारण आंसर नहीं आता होगा, लेकिन ये भी सिंपल ही था, लेकिन प्रोसेस थोड़ा लंबा कर दिया है जिसके कारण आप लोग फंस जाते हैं। बस आराम से एक एक स्टेप लिखिए, कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होगा और सारा का सारा आंसर आएगा। तो लंबा जरूर वीडियो बन रहा है लेकिन आप लोग सीख रहे हैं, ये खुशी की बात है। देखिए चार नंबर में कहता है ब्रजगुणन विधि से तो हल करना है, लेकिन चेक भी करना है कि किनका अद्वितीय हल है, किनका एक हल है और किनका अनेक हल है। तो इसको हम लोग एक्सरसाइज 3.3 में इसका थ्योरी देख चुके हैं। चलिए फिर से एक बार आ गया तो हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले ये सिंपल सा दिया हुआ है, निकाल लेते हैं। ए वन और बी वन सी वन और ए टू बी टू और सी टू। फर्स्ट समीकरण से वन माइनस का थ्री माइनस का सेवन, यहाँ पर थ्री माइनस का थ्री और माइनस का फिफ्टीन। तो यहाँ हम देख लेंगे condition one by three A one by A two और माइनस थ्री, यहाँ पर भी माइनस थ्री है, ये कट करके कितना हो गया वन। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि A one by A two not equal to B one by B two. तो ये अद्वितीय हल है। कैसा हल है? अद्वितीय, मतलब कि इसका केवल एक हल होगा, अद्वितीय हल है। ठीक है, इसको विशेष जानकारी 3.3 में मिल जाएगा, इसका वीडियो पीछे वाला निकाल करके देख लीजिएगा। <clears throat> चलिए तो अब हम इसे ब्रजगुणन विधि से हल करते हैं। क्या चाहिए हमको? एक्स वाई, एक्स और वाई चाहिए, ये दो चीज़ ना चाहिए। एक्स का फॉर्मूला आपके पास है, फॉर्मूला क्या होता है? B one C two minus B two C one बटे में A one B two A two B one. इसी तरह से इसमें C one A two C two A one और बटे में हो जाएगा A one B two A two B one. अब तो आप लोग को याद जरूर हो गया होगा। बी वन, बी वन कितना है मेरे पास? माइनस थ्री है। सी टू कितना है? सी टू देखिए माइनस पंद्रह, तो प्लस पंद्रह हो गया ये। बी टू कितना है? बी टू माइनस थ्री है।
तो प्लस थ्री हो जाएगा। सी वन कितना है, सी वन माइनस सेवन है और बटे में A one B two, A one one है, बी टू माइनस थ्री है, ए टू कितना है, ए टू थ्री है और बी वन कितना है, माइनस का थ्री, तो प्लस का हो जाएगा। इसको हल कर लेते हैं, पंद्रह तिया का पैंतालीस और सत्या का इक्कीस, नीचे तीन तिहाई नौ, नौ में से तीन जाएगा, क्या बचेगा आपका, छः बचेगा। तो घटा दीजिए, पैंतालीस में इक्कीस चला जाएगा, चौबीस बचेगा और नीचे का छः। तो ये आपका कितने बार में कट जाएगा बोलिए, ये आपका छः चौक चौबीस, चार बार में। ये आ गया आपका एक्स का वैल्यू। इसी तरह से हम लोग बाई का भी वैल्यू निकाल लेंगे, है ना। चलिए निकाल ही लेते हैं। सी वन, सी वन कितना मेरे पास है, माइनस का सेवन है। ए टू, ए टू कितना है, थ्री है। सी टू, सी टू कितना है, माइनस का पंद्रह, तो प्लस का पंद्रह कर देते हैं। A one, A one one है और नीचे हल होकर कितना आता है, छः आता है। तो ये कितना, सत्या इक्कीस और पाँच तिया पंद्रह, माइनस का छः करके देख लीजिएगा, सत्या इक्कीस में से पंद्रह जाएगा, माइनस का छः और बटे का छः, ये क्या आ गया, माइनस का वन। किसका वैल्यू आ गया, बाई का वैल्यू आ गया। यही आपका आंसर देना था। चलिए इसमें चेक कर लेते हैं ये कौन सा है, तीसरा नंबर में। तो पहले तो निकाल लीजिए आप A one B one C one, three minus five, इधर आकर के माइनस का बीस, फिर A two B two C two, यहाँ पर कितना हो जाएगा, छः माइनस का दस और माइनस का चालीस, इधर आएगा चालीस माइनस हो जाएगा। कंडीशन मिला लेते हैं, तीन बट्टे छः, पाँच बटे दस और ये हो जाएगा बीस बटे चालीस, एक बटा दो और ये हो गया, ये भी एक बटा दो और ये भी कट के एक बटा दो, लेकिन सिंबल में थोड़ा कंफ्यूजन है, दस माइनस होना चाहिए, सही बात है, हम माइनस है, माइनस छोड़ दिए थे, है ना। तीनों आपस में बराबर है, A one by A two, B one by B two और C one by C two, तो इसका अनेक हल होगा। क्या हो जाएगा, अनेक हल। तो अनेक हल में तो वर्गगुणन विधि से हल होगा नहीं, क्योंकि वर्गगुणन की विधि में तो सिंपल सा एक्स और वाई का वैल्यू एक ही आता है, इसलिए अनेक हल हो गया। इसमें चार नंबर चेक कर लेते हैं, इसमें क्या कंडीशन है।
A one B one C one, one minus का थ्री माइनस का three, A two B two C two, यहाँ पर कितना हो जाएगा? थ्री माइनस का नाइन माइनस का टू। कंडीशन मिला लेते हैं, वन वाई थ्री माइनस थ्री बट्टे माइनस का नाइन और ये हो गया माइनस थ्री बट्टे माइनस का टू। तो ये एक बट्टे तीन, ये भी कट करके एक बट्टे तीन, लेकिन ये है तीन बट्टे दो। कौन सा कंडीशन है? Condition A one by A two equal में B one by B two, इसमें not equal to C one by C two. तो ऐसा रहता है तो कोई हल नहीं होता है, कोई हल नहीं। चलिए तीनों हम इसलिए का क्वेश्चन तीनों तीन प्रकार का लिए थे कि आपको ये समझ में आ जाए। चलिए इसी से अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए फिर से देखते हैं क्वेश्चन हम लोग। ऐसा रहता है तो क्या करना पड़ता है, हम लोग को मानना पड़ता है। चलिए मान लेते हैं। माना कि वन बट्टे एक्स प्लस वाई बराबर क्या हो गया, यू हो गया, और वन बट्टे एक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा। आगे देखेंगे इसका क्या जरूरत पड़ने वाला है। तो ये कन्वर्ट हो गया कितना में, फाइव you minus का टू भी और प्लस का वन। अब थोड़ा सिंपल हो गया है ना। इसमें ये हो जाएगा पंद्रह का यू, सात का भी और माइनस का दस। ये अब इससे निकाल लीजिए, A one B one C one, A two B two और सी टू, कितना हो जाएगा पाँच माइनस दो और वन, यहाँ पर पंद्रह सात और माइनस का दस। अब एक्स वाई वैल्यू चाहिए तो यहाँ एक्स वाई की जगह तो यू और भी लिखना पड़ेगा, है ना। क्या लिखना पड़ेगा, यू और भी। फार्मूला तो आपके पास है, क्या फार्मूला है, B one C two minus B two C one. देखिए फार्मूला वही लग रहा है, ए वन बी टू और ए टू बी वन। मान रख लेते बी वन कितना है मेरे पास, चलिए बी वन कितना मेरे पास है देख लेते हैं। बी वन का वैल्यू, बी वन का वैल्यू माइनस का टू, सी टू कितना है मेरे पास? माइनस का दस, तो ये प्लस हो गया। यहाँ पर बी टू कितना है? सात है, सी वन कितना है? वन है, बटे में नीचे लिख लीजिए A one B two, A one कितना है? फाइव, बी टू कितना है? सेवन है, और ए टू कितना है? ए टू पंद्रह है, बी वन कितना है? माइनस का दो, तो प्लस का दो हो जाएगा। थोड़ा हल कर लीजिए इसको, पाँच दस दूना बीस, बीस में से सात जाएगा तेरह, सही है, और ये सात पचे पैंतीस और पंद्रह दूना तीस जुट करके पैंसठ, काट दीजिए एक बटे पाँच। किसका वैल्यू आ गया? ये आपका यू का वैल्यू आया। किसका वैल्यू आया? यू का। अब इसी तरह से हम लोग भी का भी वैल्यू निकाल लेते हैं। किसका वैल्यू? भी का वैल्यू। फार्मूला जरूर लिखिए। फार्मूला क्या हो जाएगा आपका? C one A two. Formula तो खैर याद ही हो गया, बोलने का जरूरत नहीं है, है ना। फटाफट लिख दीजिए A one B two A two B one. अब इसका हम लोग वैल्यू रखेंगे अच्छे से, है ना। मान रखने में कंफ्यूजन मत कीजिएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा। सी वन, सी वन कहाँ है भाई? सी वन वन है, ए टू कितना है? पंद्रह है, सी टू कितना है? माइनस का दस, प्लस का दस कर देते हैं। ए वन कितना है? फाइव है, और नीचे हल होकर के कितना आया है? पैंसठ आया। तो यहाँ कितना हो जाएगा? पंद्रह दस पच्चीस पचास, पैंसठ बटे पैंसठ, ये कट करके वन, किसका वैल्यू आ गया? भी का वैल्यू आ गया। हमको चाहिए एक्स वाई का वैल्यू। चलिए यहाँ पर अब आ जाते हैं जिसका जरूरत था स्टार्टिंग में, जिसको हम माने थे, ठीक है, इसीलिए हम पहले मान लिए थे। तो वन बटे x plus y, u, u का वैल्यू कितना लाए हम लोग देख लीजिए, वन बटे फाइव, और एक्स माइनस वाई, भी का वैल्यू कितना लाए हैं? वन लाए हैं, कितना है? वन। तो यहाँ से क्या हो गया? एक्स प्लस वाई बराबर फाइव एक्स समीकरण आया तीसरा नंबर, यहाँ आ गया एक्स माइनस वाई बराबर एक समीकरण यहाँ आ गया। तो अब देखिए आप लोग को विलोपन प्रतिस्थापन तो ये बहुत आसान लग रहा होगा कि बना दें, लेकिन कंडीशन यहाँ है कि आपको ब्रज गुणन विधि से ही बनाना है। साफ साफ यहाँ देखिए ऊपर में हेडिंग में ही लिख दिया, ब्रज गुणन विधि से ही हल करना है। तो वही अप्लाई कीजिए नियम, A one B one C one, A two B two और C two, one one five one one minus का फाइव, यहाँ वन माइनस का वन और माइनस का वन। वैल्यू एक्स का और वाई का फटाफट एकदम लिखते चलिए। Formula B one C two B two C one, नीचे A one B two A two B one, यहाँ पर सी वन ए ए टू और यहाँ पर सी टू ए वन, नीचे A one B two A two B one. मान रखिए बी वन, बी वन कितना है? वन है, सी टू कितना है? माइनस का वन है, बी टू बी टू कितना है भाई? बी टू बी टू माइनस का वन तो प्लस का one. C one C one कितना माइनस का फाइव। नीचे ए वन वन है। बी टू कितना है? बी टू माइनस वन है। ए टू ए टू कितना है? वन है। बी वन कितना है? वन है। तो अब ये इसको हल कर लेते हैं, माइनस का वन और माइनस का पाँच, माइनस का छः और माइनस का वन, माइनस का वन, माइनस का टू, कट करके आ गया कितना? थ्री आ गया। ये हम मेरे पास क्या आया? एक्स का वैल्यू। इसी तरह से हम लोग बाई का भी वैल्यू निकाल ही लेते हैं फटाक से। सी वन सी वन कितना है? माइनस फाइव है। ए टू कितना है? वन है। सी टू कितना है? माइनस का वन, तो प्लस का वन कर देते हैं। ए वन कितना है? वन है। नीचे हल होकर कितना आता है? माइनस टू आता है। तो माइनस पाँच में से एक जाएगा माइनस चार और नीचे माइनस दो, कट गए कितने बार में? दो बार में। ये आ गया बाई का वैल्यू। चलिए ये आपका आज part-1 ये जो है एंड किए हैं, समाप्त किए हैं। हम लोग नेक्स्ट part-2 में मिलते हैं, जो कि स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन होगा, है ना। क्या चीज़ का क्वेश्चन होगा? स्टेटमेंट का क्वेश्चन होगा। और वो स्टेटमेंट का भी क्वेश्चन हम लोग अच्छे से देखेंगे, बढ़िया से देखेंगे और एक एक क्वेश्चन को क्लियर करेंगे। और जिनको भी इनसे थोड़ा सा भी लाभ हो रहा है, फ़ायदा हो रहा है, वो अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए धन्यवाद।